नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Rimpi's unique learning पर। तो आज हम हिमाचली खट्टा बनाने जा रहे हैं, यानी कि गलगल। जो हमें इसके लिए इंग्रेडिएंट्स चाहिए पहले उन्हें देख लेते हैं।
हिमाचली खट्टा यानी कि गलगल बनाने के लिए हमने अपना सेटअप रेडी कर लिया है। हमें चाहिए गलगल, हरी प्याज, पुदीना, हरा धनिया, नमक, हरी मिर्च या लाल मिर्च और चीनी। अदरक हमारे लिए कंपलसरी नहीं है, बस एक टेस्ट देने के लिए हम इसे ऐड कर रहे हैं। बस इसे बहुत ज़्यादा मात्रा में हमें ऐड नहीं करना है। अब मैं हरी प्याज और धनिया को बारीक काट लूँगी ताकि मुझे कुंडी में पीसने में आसानी हो। आप इसे सिलबट्टे पर या मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हैं। हमें एक तरह से हरी चटनी तैयार करनी है। चीनी और हरी मिर्च की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। चीनी की जगह आप गुड़ या शक्कर भी डाल सकते हैं। गलगल बनाने के लिए हम सबसे पहले हरी चटनी तैयार करते हैं, बाद में हम गलगल को खोलते हैं। अब देखिए हमारी हरी चटनी रेडी हो चुकी है। अब हम गलगल को खोल रहे हैं। हम इसके सीड्स भी साथ साथ में निकाल देंगे। गलगल को जब हम खोलें तो उसे ज़्यादा धूप में ना खोलें, क्योंकि ज़्यादा धूप में रखने पर गलगल में हल्का सा कड़वेपन का टेस्ट आ जाता है। अब हमारी हरी चटनी रेडी है। अब हम इसमें गलगल को मिक्स कर लेंगे और इसे एक कुंडी के डंडे की हेल्प से हल्का सा प्रेस भी कर लेंगे। अगर आपने मिक्सी में ग्राइंड किया है तो आप एक बोल में चटनी को निकाल लें और स्पून की हेल्प से भी उसे मिक्स कर सकते हैं। गलगल हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, क्योंकि गलगल खाने से कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम होती है। गलगल, नींबू या चकोतरा हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। आप इसे मक्का की रोटी के साथ या नॉर्मली एक चटनी के तौर पर भी खा सकते हैं। हिमाचली खट्टा यानी कि गलगल की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Okay, take care and bye.